मुख्यमंत्री के कनेक्ट टू पब्लिक प्रोग्राम के बाद अब प्रदेश के विधायकों, मंत्रियों को आदेश दिए गए कि वो पब्लिक से जाकर मिले और खास बात यह है कि वो हर रोज 10 से 15 किलोमीटर पैदल यात्रा करें। पवार साहब, ये जो कार्यक्रम नया है, कल 2 अक्टूबर से पूरे देश में हो रहा है, Haryana में भी हो रहा है, किस तरह के आदेश हैं?
पूरे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2 अक्टूबर महात्मा गांधी जयंती पे शुरुआत करके पूरे देश में हर विधानसभा क्षेत्र में जो जनप्रतिनिधि हैं, स्वच्छता अभियान से शुरुआत होगी और ये कार्यक्रम 2 अक्टूबर से लेकर 30 जनवरी तक चलेगा। तो जो भी प्रतिनिधि हैं डेढ़ सौ किलोमीटर की यात्रा पार्ट में करेंगे, एक दिन में 10 किलोमीटर 15 किलोमीटर तो तय करेंगे। इसी प्रकार से अर्बन के अंदर, रूरल के अंदर कार्यक्रम बनाए गए हैं। इसी के तहत जैसे जिस प्रकार से मैंने कल 15 किलोमीटर का कार्यक्रम रखा है, मैं मतलब बालसी से लेकर के, बालसी है, वैसरी है, लोहारी है, सुताना है, जाटल है और सोदापुर में समापन होगा और वहाँ पर महात्मा गांधी जी का स्टैचू है, वहाँ पर जाकर के हम समापन करेंगे, स्वच्छता अभियान के साथ जोड़कर करेंगे।
पवार साहब, ये आदेश भी है कि हर मंत्री विधायक अपने साथ कम से कम डेढ़ सौ आदमी लेके जाएगा। क्या वो लोगों से फीडबैक लेंगे कि सरकार ने जो योजनाएं चलाई है उसका फायदा मिला नहीं मिला, या और वो क्या चाहते हैं? तो ये डेढ़ सौ आदमी साथ ले जाने की भी एक आदेश है।
इसके लिए बिल्कुल डेढ़ सौ आदमी होगा, क्योंकि डेढ़ सौ किलोमीटर की यात्रा करनी तो डेढ़ सौ आदमी मिनिमम, और इससे ज़्यादा जितने भी हों तो वो जाएंगे। तो हर गांव के अंदर हम जहाँ पर जाएंगे वहाँ पर गांव के लोगों से पूछे भी जो भी कोई समस्या है किसी प्रकार की है, हम फीडबैक लेंगे कि जो हमने चार साल में जो काम किए हैं वो भी उनके सामने बताएंगे, और जो कोई कमी पेशी है तो उनसे वो भी फीडबैक लेंगे, तो हमें क्या करना चाहिए।
कल पानीपत में अशोक tanwar, जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं, बड़े नेता हैं, कल रैली थी पानीपत में, उन्होंने ये कहा कि Haryana में मंत्री लोग, एमएलए जो हैं, माइनिंग के नाम पे तीन लाख करोड़ का घोटाला हुआ है Haryana में एक साल में। मैं लगातार आवाज उठा रहा हूं और मुख्यमंत्री जवाब नहीं दे रहे कोई भी इस बात का।
इसके लिए चाहे माइनिंग है चाहे टेंडर है, जो अतीत की सरकारों में जो होता था उनके वो दिन याद आते हैं, किस प्रकार से सीएलयू के नाम से पैसे इकट्ठा किया जाता था, इलीगल माइनिंग होती थी। लेकिन आज माननीय मनोहर लाल की सरकार में आज जितने भी टेंडर होते हैं ई टेंडरिंग से होते हैं। जो घोटाले होते थे टेंडरों में वो समाप्त हो गए हैं। उनको सपने के अंदर भी वो पुरानी बातें याद आती हैं, इसलिए वो अखबारों में वो बयानबाजी करके अपने मन को केवल हल्का कर रहे हैं। लेकिन अपने अतीत में उनको अपनी सरकार के कार्यकाल में देखें किस प्रकार से इलीगल माइनिंग होती थी, किस प्रकार से सीएलयू के नाम से पैसा इकट्ठा होता था।
bjp को क्या टारगेट्स दिए गए? चुनाव अब सिर पे आ गए हैं, क्या टारगेट्स हैं आपके लिए? कितनी सीटें जीतने की उम्मीद करें या जोर लगाओगे?
इसके लिए जिस प्रकार से माननीय मुख्यमंत्री ने अनाउंस भी किया है कैबिनेट की मीटिंग में, विधायक दल की मीटिंग में, ओपन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि हम Haryana प्रदेश में विधानसभा में कम से कम सत्तर सीटें लेकर आएंगे और 10 की 10 विधानसभा हम लोकसभा की जीतेंगे, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री ने देश में वो काम किए कि देश का हर नागरिक चाहता है कि दोबारा से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए।
bjp के कार्यकर्ता हो, विधायक या मंत्री, सबको अपने टारगेट्स दे दिए गए हैं और इन्होंने कमर कस ली है। एक तरह से कल 2 अक्टूबर से पब्लिक कनेक्ट प्रोग्राम शुरू हो रहा है, जिससे मैन टू मैन बात होगी और क्या सरकार और योजनाएं बनाए जिससे जनता को लाभ हो, उनकी अपेक्षाएं पूर्ण हो। कैमरामैन धर्मवीर के साथ Devendra Kathuria, total news, Panipat bureau.